तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung का जो game launcher होता है, जो samsung के हर मोबाइल में इंस्टॉल होता है या बोल सकते हैं प्री इंस्टॉल होता है samsung game launcher, तो उसके बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। तो game launcher होता क्या है और एक्चुअल में उसका यूज़ क्या होता है और कैसे उसको यूज़ करेंगे, इनेबल कैसे करेंगे, एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों। और उसके अंदर एक सेटिंग होती है जो कि बहुत ही शानदार सेटिंग होती है, game booster सेटिंग। तो इसको कैसे यूज़ करेंगे दोस्तों। अगर आपको गेम खेलने का बहुत शौक है और अगर आप अपने मोबाइल में गेम खेलते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। और अगर आप उन सब सेटिंग को जो मैं बताने वाला हूँ आपके, आप पूरा उसको इनेबल करेंगे तो आप बहुत अच्छा गेमिंग का एक्सपीरियंस ले पाएंगे samsung के मोबाइल में। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने samsung के game launcher को अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद जैसे ही आप उसको ओपन करेंगे या पहली बार अगर आप ओपन करेंगे तो आपसे एक ऑप्शन पूछेगा कि जितनी भी आपके गेम से रिलेटेड जो ऐप है वो सिर्फ आपको इसी वाले game launcher में दिखे और ऐप्स वाली ट्रे में कहीं नहीं दिखे। जैसे आप देख रहे होंगे मेरे पास एक लूडो किंग गेम डाउनलोड है और अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये कहीं भी नहीं दिखेगा क्योंकि वो उसको मैंने वहाँ सेटिंग कर दिया है, वो सिर्फ game launcher पर ही दिखने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा लेआउट मिलेगा, रिसेंट वाले में दिखेगा, जो आपने अभी लास्ट गेम खेले होंगे वो आपको दिखेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ ऊपर की तरफ देखेंगे एक आपको आइकन मिल रहा होगा साउंड का, आप देख रहे होंगे ये साउंड का ऑप्शन मिल रहा है, ये मैंने बंद करके रखा है, बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है। अगर आपने साउंड को यहाँ से ऑफ कर दिया, उसके बाद अगर आप जितने भी गेम प्ले करेंगे तो उसमें साउंड नहीं आने वाला, साउंड ऑफ हो जाएगा। मतलब आप डायरेक्टली सारे गेम का साउंड बंद कर सकते हैं सिंपली एक बार साउंड चला के यहाँ से बंद करके, उसके बाद कहीं भी आपको नहीं मिलने वाला। उसके नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको सारे लिस्ट मिल जाएगी, आपने कितने रिसेंट गेम्स खेले हैं। उसके नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा hot instant play. Hot instant play मतलब ये जो गेम्स हैं ये आप बिना डाउनलोड करे खेल सकते हैं। like मेरे ऊपर आप देख रहे होंगे लूडो किंग के बगल में जो गेम दिख रहा है ये मैंने बिना डाउनलोड करे खेला है, नॉर्मली खेला है। सिंपली उसको क्लिक करना और वहाँ पर आप उसको खेल सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे हॉट इंस्टेंट गेम में तो आपको यहाँ पर बहुत सारे गेम मिल जाएंगे और वाले गेम आप बिना उसके खेल सकते हैं। तो आप यहाँ जितने भी सारे गेम देखेंगे सब इंस्टेंट प्ले वाले हैं, आप बिना डाउनलोड करें सिंपली आप उस पर क्लिक करेंगे और थोड़ी सी बफरिंग होने के बाद उसको सिंपली वहाँ पर खेल पाएंगे। तो ये तो हो गया आपको सिंपल खेलने के लिए। उसके नीचे देखेंगे यहाँ पर आपको कैटेगरीज दी हुई है, आपको इंस्टेंट प्ले गेम में कौन कौन सी कैटेगरीज खेलनी है, लाइक पजल, एक्रेड, स्पोर्ट्स और वन हैंड। नीचे आपको ये ट्रे मिल रही होगी, आप इसको ऊपर करेंगे तो आपके पास जो आपने लास्ट गेम खेले होंगे आपकी लाइब्रेरी में वो दिख जाएंगे। और आप चाहें तो यहाँ से उसकी थीम भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ थीम्स आपको दी होंगी, जौन सी थीम लगाना चाहें आप यहाँ से उसकी एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बगल में आप देखेंगे एक आपको थ्री डॉट्स भी मिल रहे होंगे, यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो आप ऐड ऐप भी कर सकते हैं, शॉर्ट भी कर सकते हो, लाइब्रेरी की सेटिंग करना चाहें तो वहाँ पर आप सेटिंग भी कर सकते हो, उसका size, bottom library, start up, मतलब आप इसका बहुत कुछ वहाँ से चेंज कर सकते हैं।
ये तो हो गया नॉर्मल सी सेटिंग, ज़्यादा कुछ यूज़ की नहीं है। आप सिंपल यहाँ पर बस एक काम कर सकते हैं कि इंस्टेंट गेम आप डाउनलोड और मतलब बिना डाउनलोड करे खेल सकते हैं, इंस्टॉल करें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप आएंगे, आपको यहाँ पर एक थ्री डॉट्स लाइन मिल रही है, जहाँ पर आपको दिख रहा होगा एन लिखा है, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको ऐसी सेटिंग मिल जाएगी और ऊपर लिखा हुआ game launcher, नीचे आपकी गेम की प्रोफाइल लिख रही है। टोटल मैंने सिर्फ चार मिनट ही गेम खेला है, मतलब जितने भी आपने मिनट गेम खेला होगा तो टोटल टाइम दिख जाएगा। उसके नीचे आप गेम रैंकिंग में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर सारे गेम मिलेंगे जो अच्छी रैंकिंग वाले होंगे, ये वाले गेम आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और कैटेगरीज वाइज भी डिवाइड होंगे, like new games, racing game, ranking game, आपको सारे गेम मिल जाएंगे। आप यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड भी कर पाएंगे और उसका यूज़ कर पाएंगे। तो गेम रैंकिंग में अच्छे अच्छे गेम आप डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे गेम नोटिफिकेशन जो भी आपके पास आएंगी तो आपको यहाँ पर दिखेंगी। उसके बाद अगर आप नीचे आएंगे बेनिफिट्स में, ये नॉर्मल ऑफर्स जो होते हैं वो बताएगा, ये भी काम का नहीं है। और उसके बाद आप यहाँ पर हैं, यहाँ पर आपको मिल रहा है गेम परफॉर्मेंस का, जो कि काम का फीचर है। ये वाला फीचर मैं आपको बताऊंगा बाद में। उससे पहले आप यहाँ पर आएंगे सेटिंग पे। सेटिंग में आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर सबसे ऊपर आपको samsung अकाउंट का आपकी आईडी दिख रही होगी। उसके नीचे मिल रहा होगा शो गेम वाला ऑप्शन, जो कि मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप इन game launcher, like मैं आपको करके बताता हूँ, in game launcher and the home app screen. अब मैंने इन गेम वाला जो ऑप्शन है उसको मैंने हटा के ऐप जो मेरे गेम है वो ऐप स्क्रीन पे भी दिखे उसको इनेबल कर दिया है। और अब देखूंगा मैं बाहर जाऊंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर मेरे पास लूडो गेम दिख रहा है जो पहले नहीं दिख रहा था। अगर अब मैं बाहर जाता हूँ, अब मैं वहाँ सेटिंग में जाके उसको वापस से इन गेम लॉन्च कर लेता हूँ, लॉन्चर ओनली, और अब आप देखेंगे वहाँ से गेम हट गया है। तो ये वाला बहुत ही शानदार फीचर है। आपसे जो आप गेम हटा देंगे, मतलब यहाँ से अगर आप इन गेम ओनली पे क्लिक कर देंगे तो वो गेम सिर्फ आपको यहीं दिखने वाले हैं और कहीं आपको नहीं दिखने वाले। मतलब ये पूरी सेफ्टी से आपके पास रहेंगे, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने कौन कौन से गेम डाउनलोड करे हैं जब तक वो उसमें आके देखेगा नहीं लॉन्चर में। उसके बाद नीचे अगर आप चाहते हैं कि जो फालतू की गेम्स की एडवर्टाइजमेंट आती हैं या गेम्स आते हैं वो आपके पास प्ले ना हो, वीडियो प्ले ना हो आपकी मोबाइल डाटा से, तो आप इसको ऑन कर दीजिए, तो वहाँ पर आपकी वो प्ले नहीं होने वाली। उसके बाद अगर जो आपने देखा होगा लास्ट में जो मेरे पास दिख रहा था कि आपने चार मिनट गेम खेला, अगर आप चाहते हैं कि किसी को आपकी टाइम की वो नहीं पता चला आपने कितने घंटे टाइम खेला है, कितने घंटे, तो आप इसको भी ऑफ कर सकते हैं। और नीचे ऑफर्स के लिए आप चाहते हैं तो उसको ऑफ कर दीजिए। इरेज डाटा अगर आप चाहते हैं कि आपको जितना भी डाटा यहाँ पर सेफ है सब डिलीट हो जाए तो आप उसको यहाँ से इनेबल कर दीजिए। और उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं है, बैक आ जाइए। यहाँ पर बैक आने के बाद जो सबसे काम का फीचर है वो है game launcher. ये game launcher बहुत ही शानदार फीचर है दोस्तों। यहाँ पर अगर आप देखेंगे game booster सेटिंग भी कहते हैं इसको, game booster सेटिंग बहुत ही शानदार फीचर है। यहाँ पर आप सबसे ऊपर आपको जो ऑप्शन मिल रहा है Auto screen lock. Auto screen lock मतलब अगर आप गेम खेल रहे हैं और आप तीन मिनट तक कोई एक्टिविटी नहीं करते, मतलब मान लीजिए आपने कोई ऐसा गेम खेल रहे हैं कि जिसमें आपको वेट करना हो, लाइक लूडो ही खेल रहे हैं, आपकी चांस नहीं आ रही है, तो आप वहाँ पर अगर तीन मिनट तीन मिनट तक आप कुछ नहीं करते तो तीन मिनट बाद ऑटोमेटिक आपका मोबाइल लॉक हो जाएगा, गेम ख़त्म नहीं होगा, स्क्रीन लॉक हो जाएगी और डिम हो जाएगी, जिससे थोड़ी बैटरी सेव हो जाएगी। मैं करके बताऊँगा आपको, उसको मैं तीस सेकेंड कर देता हूँ। उसके बाद अगर आप देखेंगे पावर सेविंग वाइल लॉक्ड, अगर लॉक्ड हो जाएगा मोबाइल तो पावर सेविंग में चले जाएगा, तो आप इसको भी इनेबल करके रखिएगा। उसके बाद फुल स्क्रीन ऐप जो भी होंगी वो दिखाएगा। और सबसे अच्छा काम का पैनल ये पॉपअप, ये लिखा हुआ है पॉपअप पैनल, तो इसका यूज़ भी इसको इनेबल करके रखना है, ये भी बहुत काम का है। अगर आप गेम खेलते हैं तो ये आपके लिए बहुत काम का फीचर आने वाला है। उसके बाद शॉर्टकट में स्क्रीन टच लॉक दिया हुआ है, फ्लोटिंग शॉर्टकट अगर आप चाहते हैं कुछ और देना, screenshot, screen touch lock, like मैंने यहाँ स्क्रीनशॉट दे दिया। यहाँ पर अगर आप स्क्रीनशॉट लेंगे तो कितने परसेंट पे लें, hundred percent, fifty percent, twenty five percent, आप उसको भी यहाँ से उसका साइज़ मेजर कर लीजिए कितने साइज़ पे लेना है। और गेम खेलते टाइम अगर आप वहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं गेम का, तो वहाँ पर उसकी जो वीडियो क्वालिटी है कैसी हो तो आप वहाँ पर भी डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पर टेन टेन एट्टी तक अगर आप मैक्सिमम उसका क्वालिटी को डिफाइन कर सकते हैं, जैसे अच्छी क्वालिटी की आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग अगर आप चाहते हैं कहीं और उसको शेयर करना, तो आप यहाँ से वीडियो रिकॉर्डिंग की क्वालिटी भी अच्छी और पूरी कर सकते हैं, मतलब अच्छी और लो क्वालिटी कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप चाह रहे हैं कि अगर आप कोई रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और वहाँ पर जो माइक है आप अलग से यूज़ करना चाहते हैं, तो आप ये वाले ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा कि अलग से अगर आप माइक यूज़ करते हैं तो उसकी जो क्वालिटी हो अच्छी हो, आपकी माइक की जो वॉइस हो या आपकी जो वॉइस हो बहुत अच्छे परफॉर्मेंस में रिकॉर्ड हो। और गेम परफॉर्मेंस में यहाँ पर फोकस ऑन परफॉर्मेंस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब ये हो गई आपकी सेटिंग, game booster सेटिंग। अब इसको यूज़ कैसे करते हैं उसके बारे में बता देता हूँ। अब मैं आपको वापस ले चलता हूँ अपने गेम बूस्टर पे और यहाँ पर मैं एक नॉर्मली अपना गेम को यहाँ पर प्ले करता हूँ। ये गेम यहाँ पर ओपन होगा। ओपन होने के बाद आप देखेंगे आपको एक यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलेगा। दोस्तों जैसे ही यहाँ पर गेम ओपन होगा, गेम ओपन होने के बाद आपको एक नोटिफिकेशन आएगा, ऊपर आप देख रहे होंगे tap to open game booster, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे नीचे गेम बूस्टर ऑन हो चुका है और यहाँ पर आप देखेंगे गेम बूस्टर की सेटिंग यहाँ पर मोनेटाइजेशन हो रही है। सबसे पहले जो लिखा है मोनेटाइजिंग टेम्परेचर, आप थोड़ी देर बाद यहाँ पर आपको टेम्परेचर पता लग जाएगा कि आपके मोबाइल का कितना टेम्परेचर है, कितनी मेमोरी खाली है। और उसके बगल में आपको बता रहा है कि आपके मोबाइल की 76% के हिसाब से आप चार घंटे 22 मिनट यहाँ पर गेम खेल सकते हैं। और नीचे आपको दिया हुआ है स्क्रीन टच लॉक, जैसे ही आप मैंने आपको बताया टच लॉक वाला, आप यहाँ से उसको करेंगे तो आपकी स्क्रीन लॉक हो जाएगी, बट आपका गेम पीछे बैकग्राउंड में चलता भी रहेगा, जिससे आपकी बैटरी भी सेव होगी और आपका गेम भी प्ले बंद नहीं होगा। कुछ कुछ होता है, कहीं थोड़ी वेटिंग करनी होती है, वापस अगर आप उसको खोलना है तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर स्क्रीनशॉट के लिए अलग से जो मैंने ऑप्शन लगाया था वो दिख रहा होगा। सिंपली आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट भी आ जाएगा। और वापस अगर आपको उसी में जाना हो game booster पे आ जाएंगे, game booster वापस ऑन हो जाएगा। यहाँ बगल में आप देख रहे हैं स्क्रीन टच लॉक दिखा, उसके बगल में स्क्रीनशॉट के लिए दिया है। और अगर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना हो तो यहाँ पर डायरेक्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दे दिया गया है। उसके बाद दोस्तों ये जो मैंने आपको बताया था पैनल वाला पॉपअप पैनल, आप ये देख रहे होंगे ये पैनल दिए हुए हैं, लाइक व्हाट्सअप, आपको इंटरनेट ब्राउजिंग करने के लिए samsung का इंटरनेट ब्राउज़र दिया हुआ है, यहाँ यूट्यूब और कॉल के लिए आपको दिया हुआ है। अगर आप गेम खेलते टाइम अगर कोई व्हाट्सअप आ जाता है तो आप सिंपल उस पर क्लिक करेंगे तो उसकी इतनी सी पॉपअप आ जाएगी और वहाँ से आप टाइपिंग जो भी आपका करना हो आप उसको यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद भी यहाँ पर अगर आपका गेम, वहाँ पर अगर गेम चल रहा है तो जो आपका गेम है वहाँ डिस्टर्ब नहीं होगा और आपका यूज़ भी वहाँ पर होता रहेगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये दिया गया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपको थ्री डॉट्स मिल रहे होंगे, थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जो ऐप्स दिख रही होंगी पॉपअप मोड में आप उसको चेंज कर सकते हैं। जो सी आपको ऐप लेना हो वहाँ से उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। लाइक अगर आपको ये नहीं चाहिए इंटरनेट ब्राउज़र तो आपको इंटरनेट ब्राउज़र को वहाँ उसको हटा देना है, माइनस कर देना है और सारी ऐप आपको खुल जाएंगी। मैक्सिमम आप चार ऐप ले सकते हैं, तो चार ऐप वहाँ पर आप उसको ले सकते हैं। लाइक मुझे फेसबुक लेना है तो मैंने ये ले लिया। उसके बाद बैक आ जाऊँगा, बैक आने के बाद ये हट जाएगा, उसको दोबारा से इनेबल करना होगा। जैसे ही इनेबल करेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर आपकी ऐप चेंज हो चुकी हैं और आप इसका यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों ये जो game booster है या बोल सकते हैं game launcher है, बहुत ही अच्छा है samsung मोबाइल के लिए। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों तो नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।